ब्रॉडकास्ट ऑडियंस research काउंसिल ने 2023 के पहले सप्ताह की टीआरपी लिस्ट जारी कर दी है। नए साल के पहले हफ्ते में भी popular TV serial Anupama top पर बना हुआ है। anupama में इस समय Rupali Ganguly और Gaurav Khanna की रोमांटिक जोड़ी लोगों को खूब पसंद आ रही है। यही वजह है कि इस सीरियल ने रेटिंग के मामले में भी जबरदस्त छलांग लगाई। वहीं दूसरे नंबर पर आयशा सिंह और नील भट्ट स्टारर सीरियल गुम है किसी के प्यार में रहा। आइए जानते हैं 2023 के पहले हफ्ते की टीआरपी लिस्ट में कौन-कौन से सीरियल टॉप 5 में हुए शामिल। Rupali Ganguly और Gaurav Khanna स्टारर anupama 2023 के पहले हफ्ते में नंबर 1 की पोजीशन पर रहा। इसके साथ ही इस सीरियल को 3.0 रेटिंग भी मिली। सीरियल में इन दिनों anupama और अनुज कपाड़िया का रोमांस लोगों को खूब पसंद आ रहा है। वहीं शो में लगातार आ रहे ट्विस्ट एंड टर्न भी लोगों को शो में बांधे रखने में कामयाब रहे हैं। बता दें कि anupama 13 जुलाई 2020 से शुरू हुआ है। इसे 30 महीने से ज्यादा हो चुके हैं। गुम है किसी के प्यार में 2023 के पहले हफ्ते में टीआरपी लिस्ट में नंबर 2 पर काबिज है। नील भट्ट और आयशा सिंह के सीरियल को इस हफ्ते 2.8 रेटिंग मिली है। शो में फिलहाल दिखाया जा रहा है कि कैसे विराट सई से विनायक का सच छुपाने की कोशिश कर रहा है। yeh rishta kya kehlata hai 2023 के पहले हफ्ते की टीआरपी में तीसरे नंबर पर है। सीरियल में लीप आने के बाद अब अक्षरा और अभिमन्यु अलग-अलग लाइफ जी रहे हैं। सीरियल को इस हफ्ते 2.5 रेटिंग मिली है। इस सीरियल की शुरुआत 12 जनवरी 2009 को हुई थी। मेघा चक्रवर्ती और करण वोहरा स्टारर Emilie 2023 के पहले हफ्ते की टीआरपी में चौथे नंबर पर है। सीरियल में मेघा चक्रवर्ती और करण वोहरा की केमिस्ट्री लोगों को पसंद आ रही है। इस हफ्ते सीरियल को 2.4 रेटिंग मिली है। निहारिका चौकसे और Akash Ahuja star TV serial faltu 2023 के पहले हफ्ते की टीआरपी में पांचवीं पोजीशन पर है। शो को 2.2 रेटिंग भी मिली है। यह सीरियल 2 नवंबर 2022 से शुरू हुआ। अब तक इसके 69 एपिसोड हो चुके हैं।